अब exercise 12.1 sum number 6, find the ratio of following. आपने रेशो निकालना है 81 टू 108। फर्स्ट पार्ट दिया हुआ है आपका 81 टू 108। इसको आप रेशो में ऐसे लिखोगे 81 रेशो 108। 2 के बाद जो आएगा उसको बाद में लिखोगे आप रेशो का साइन डाल के। ये आपका साइन रेशो का है। और इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप 81 डिवाइड बाय 108। इसको डिवाइड करना है आपने, दोनों सेम ही टेबल से डिवाइड हो। तो यहाँ आप क्या करोगे, 3 से डिवाइड करोगे 27, इसको 3 से डिवाइड करोगे, सेम नंबर से डिवाइड करना है, 3 थ्री ज़ा नाइन और आपका 1 बच गया, 3 सिक्स ज़ा। अब ये 3 से फिर 9 और 3 से फिर ऐसे ही 3 के टेबल से फिर ये डिवाइड हो जाएगा, तो रेशो क्या आ गया आपका 3 रेशो 4। ऐसे ही इसको भी सिंपली डिवाइड करके आप लिख सकते हो। सिक्स क्वेश्चन में नेक्स्ट पार्ट भी इसी तरह से है। अब है आपका seventh question, find the ratio of the following 30 minute to 1.5 hour. Seventh question है आपका, सेवंथ का ए पार्ट। ए पार्ट क्या है, 30 मिनट टू 1.5 आवर। अब देखो यहाँ आपको आवर में दिया हुआ है और यहाँ मिनट, आप इस आवर के भी मिनट बना लोगे। 1 hour is equal to 60 minute. आपने 60 मिनट बना ली। यहाँ क्या है आपका 1.5 आवर, 60 मल्टीप्लाई 1.5, तो क्या आ गया आपका 90.0 मिनट। पॉइंट के बाद जीरो की कोई वैल्यू नहीं हो-, होती, इसलिए आप क्या लिखोगे 90 मिनट। तो रेशो कैसे निकालोगे, 30 मिनट रेशो 90 मिनट। आपने मिनट बना ली इसकी, तो इनका रेशो निकालना है आपने 30 मिनट रेशो 90 मिनट। 0 से 0 कट, 3 की टेबल पे ये 3 और 9 कट, 3 वन जा 3, 3 थ्री जा 9, रेशो क्या आ गया आपका 1 रेशो 3। इसी तरह से आपने नेक्स्ट पार्ट जो है करने हैं। ये सेंटीमीटर में दिया हुआ है बी पार्ट 1.5 मीटर, मीटर को आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करके अगले पार्ट जो है वो सॉल्व करेंगे।